नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या भारत के अंदर भेदभाव यानी Discrimination बढ़ रहा है। एक रिपोर्ट आई है, ऑक्सफैम की एक रिपोर्ट है। उस रिपोर्ट में इस Discrimination के ऊपर भारत के बारे में कुछ लिखा गया है, उसको हम बहुत अच्छे से डिटेल से कवर करने वाले हैं। फिलहाल वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, Oxfam India द्वारा एक रिपोर्ट जारी गई गई, उस रिपोर्ट का नाम था India Discrimination Report. इस रिपोर्ट में जो मेन पॉइंट हाईलाइट किए गए, एक तो थी महिलाएं, यानी कि एक आदमी और महिलाओं में कितनी जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उनको कितनी सैलरीज दी जाती हैं, आज की डेट में स्थिति क्या है महिलाओं की, वो जब सेल्फ एम्प्लॉयमेंट होती है तो उन वो कितना अर्न कर पाती हैं, तो इसके बारे में भी इस रिपोर्ट में बताया गया। साथ ही साथ में जो हमारे देश के अंदर हास्य समुदाय यानी वल्नरेबल जो कम्युनिटीज़ हैं, मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ हैं, यानी कि जो S C S T communities होगी, तो वहाँ पर नौकरी के अंदर जो भेदभाव का सामना करना पड़ता है, ये सब बातें जो हैं इस रिपोर्ट में लिखी गई हैं। अब इस रिपोर्ट में जो मेन जो चीज़ें हैं उनके बारे में हम डिस्कस करते हैं कि भाई जो हाईलाइट की गई हैं। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ, ये जो रिपोर्ट तैयार की गई है केवल एक ही चीज़ से तरीके से नहीं, मतलब कि इसने बहुत सारे डेटा का यूज़ किया है इस रिपोर्ट को तैयार करने में। फॉर एग्जाम्पल, पहली जो रिपोर्ट जो इन्होंने यूज़ ली है वो है रोजगार बेरोजगारी पर राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण, जो दो हज़ार चार पाँच में हुआ था। वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस से लेकर उन्नीस बीस की आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण यानी Periodic Labour Force Survey जो दो हज़ार अठारह उन्नीस उन्नीस बीस में हुआ था। फिर अखिल भारतीय ऋण तथा निवेश सर्वेक्षण जो इकसठवें दौरे में लिया गया था। तो यानी तीन रिपोर्ट्स को मिलाकर एक रिपोर्ट तैयार की गई है जिसके अंदर Discrimination की बातें हमारे सामने रखी गई हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अब अगर हम बात करते हैं एससी और एसटी के बारे में, देखिए जो एजुकेशन बढ़ी है हमारे देश में और जो सरकार की यानी जो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज है, उन पॉलिसीज के कारण क्या हुआ है कि जो अर्बन एरियाज जो हैं वहां पर भेदभाव तो कम हुआ है, यानी कि जो रूरल एरिया है वहाँ हमें कम मतलब वहाँ तो Discrimination हमें देखने को मिल रहा है, जैसे कि ग्रामीण क्षेत्रों में भेदभाव जो बढ़ा है, लेकिन जो अर्बन एरियाज है वहाँ पर जो Discrimination है वहाँ कम हुआ है। अब आय में जो अंतर है उसके बारे में भी इस रिपोर्ट में बोला गया है। आय में अंतर मतलब देखिए, जो non S C S T communities हैं वो क्या है कि अगर उन्होंने खुद का कोई व्यापार कर रखा है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, दो हज़ार उन्नीस बीस की ये रिपोर्ट है, तो बताया गया है कि जो उनकी एवरेज आय जो होती है ना, इनकम होती है, वो पंद्रह हज़ार आठ सौ अठहत्तर रुपये है। नॉन एस सी एस टी की बात कर रहा हूँ मैं। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ एस सी या एस टी कम्युनिटी बैकग्राउंड से आने वाले लोगों की, तो उनकी जो एवरेज जो है वो ए मतलब कि जो इनकम है वो दस हज़ार पाँच सौ तैंतीस रहती है। यानी कि जो non S C S T communities वाले जो लोग हैं वो एस सी एस टी के कंपैरिजन में एक तिहाई, एक तिहाई ज़्यादा रुपए कमा रहे हैं।
ये बात इसमें बोली गई है। फिलहाल मैंने आप लोगों को बता दिया कि ग्रामीण क्षेत्रों में तो भेदभाव हमें देखने को मिल ही रहा है, वहाँ पर भेदभाव में देखने को क्या वहाँ बढ़ा ही है, इसमें वृद्धि की बात की गई कि गाँवों के अंदर जो रूरल एरियाज है वहाँ पर जो Discrimination है उसमें इंक्रीमेंट ही हुआ है। अब ये तो हो गई हमारे सामने S C S T community का। अब महिलाओं के ऊपर बात कर लेते हैं। देखिए महिलाओं के खिलाफ भेदभाव इतना ज़्यादा अधिक है कि आप धर्म, जाति आधारित इन सबको भी हटा देना, मतलब कि ये हर जगह है, कोई भी जाति इसमें नहीं बची है, कोई धर्म इसके अंदर नहीं बचा है, तो महिलाओं को बहुत ज़्यादा भेदभाव का सामना करना पड़ता है। इस रिपोर्ट में बोला गया कि महिलाओं के प्रति होने वाला जो भेदभाव दो हज़ार चार पाँच में 67.2% से बढ़कर 2019-20 में 75.7% हो गया। तो देखिए कितना ज़्यादा भेदभाव बढ़ा है। और पुरुष और महिलाओं के बीच में अगर मैं इनकम का डिफरेंशिएट में अगर मैं करूं, भाई कितनी ज़्यादा इनकम डिफरेंशिएट है। देखिए ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में जो एक कैजुअल लेबर होती है ना, तो उस कैजुअल लेबर के अंदर 50 से 70% मध्य आय का, मतलब कि इतना हमें आय का अंतर देखने को मिलता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ये कहूँ कि एक कैजुअल लेबर को 100 रुपया मिलता है, वहीं लेडी को 50 रुपया मिलेगा या 30 रुपया मिलेगा, तो यहाँ पर इतना ज़्यादा भेदभाव हमें देखने को मिलता है। लेकिन जो रेगुलर जो लेबर है, हाँ उनमें कम है, 20 से लेकर 60% तक ही हमें उसमें देखने को मिलता है। अब स्वरोजगार के मामले यानी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है, उसमें भी बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलता है असमानता। पुरुष जो है वो महिलाओं से 4 से 5 गुना अधिक कमा रहे हैं, ये बात बोली गई है। और भारत में जो लैंगिक भेदभाव है वो स्ट्रक्चरल है, यानी संरचनात्मक है, जिसके कारण क्या हुआ कि सामान्य परिस्थितियों में पुरुष और महिलाओं के आय में मध्य भारी असमानताएं व्याप्त होती हैं। अब भेदभाव के विरुद्ध संवैधानिक, क्या हमारे संविधान में कोई प्रावधान रखे गए हैं? नहीं लिखे गए, बेशक लिखे गए हैं। अगर आप आर्टिकल 14, आर्टिकल 15, आर्टिकल 16, इन तीनों आर्टिकल को अगर आप देखें तो इसमें बोला गया है कि कोई भी व्यक्ति किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकता, उसको समान कानून के समक्ष सम, मतलब कि समानता का अधिकार है, उसको जॉब पाने का अधिकार है, ये सब बातें इन आर्टिकल्स में बोली गई है। देखिए विधि के समक्ष समानता यानी राइट टू इक्वालिटी की अगर मैं बात करूं, आर्टिकल 14 आता है उस राइट टू इक्वालिटी के अंदर, इक्वल बिफोर लॉ हम इसको कहते हैं। उसके अकॉर्डिंग बोली गया है कि हर कोई व्यक्ति विधि के समक्ष समानता और विधि के समान संरक्षण, उसको वंचित नहीं कर सकते। आप उससे ये अधिकार नहीं नहीं छीन सकते कि भाई किसी को कानून के सामने कुछ ज्यादा ही प्रेफरेंस दे दी गई हो, किसी को कम प्रेफरेंस दी गई, नहीं, ऐसा नहीं है, सबको इक्वल अधिकार है वहां पर। यह अधिकार सभी व्यक्तियों को प्राप्त है, चाहे वो नागरिक हो, चाहे वो फॉरेनर हो, वैधानिक निगम हो, चाहे कंपनियां हो, चाहे रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन हो या अन्य प्रकार का जो कानूनी व्यक्ति हो, उन सब पर यह चीज जो है वो लागू होती है।
फिर हमारे देश, फिर हमारे सामने आता है प्रोहिबिशन ऑफ Discrimination. आर्टिकल अगर 15 की अगर मैं बात करूं, उसके तहत भारत के किसी भी नागरिक के साथ आप जाति, धर्म, लिंग, जन्म स्थान, इनके साथ आप वंश के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते। और अभी ज्यादातर भेदभाव कहाँ हमें देखने को मिल रहा है? लिंग के आधार पर। तो ये काफी ज्यादा एक सीरियस इशू है। फिर हमारे सामने आता है equal equality of opportunity in public employment, यानी कि जो रोजगार है उसके अंदर अवसर की समानता। देखिए भारतीय संविधान का जो आर्टिकल 16 है, किसी भी सार्वजनिक कार्यालय में रोजगार या नियुक्ति के मामलों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता प्रदान करता है। ये सारी बातें हमारे संविधान में लिखी गई हैं, बावजूद इसके हमें Discrimination हमें देखने को मिल रहा है। अब महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए यानी Women Empowerment के लिए गवर्नमेंट ने क्या क्या योजनाएं चला रखी हैं, इनको भी हमें जानना जरूरी है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एक योजना है हमारे सामने, उज्ज्वला योजना हो गई, स्वधार योजना गृह हो गई, प्रधानमंत्री मातृ वंदना वंदना योजना होगी, प्रधानमंत्री महिला शक्ति केंद्र योजना होगी, वन स्टॉप सेंटर होगी। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी होंगी कि कौन कौन सी स्कीम जो है हमारे देश में चल रही है Women Empowerment के लिए। अब एक हमारे, मैंने आपके सामने Periodic Labour Force Survey के बारे में बात की थी अभी थोड़ी देर पहले, क्योंकि वहीं से भी कुछ डेटा उठाया गया, तो उसके बारे में हम जान लेते हैं। देखिए, अधिक नियमित समय अंतराल पर श्रम बल डेटा की उपलब्धता के महत्व को ध्यान में रखते हुए राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय यानी कि नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने 2017 में पीएलएफएस की स्थापना की थी। इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि वर्तमान साप्ताहिक स्थिति यानी सीडब्ल्यूएस को केवल शहरी क्षेत्रों के लिए, ध्यान रखना, केवल शहरी क्षेत्रों के लिए तीन महीनों की एक अल्पकालिक अंतराल पर एक प्रमुख रोजगार और बेरोजगारी के जो इंडिकेटर है वो प्रोवाइड करवाना, यानी कि अनुमान लगाना कि कितना यहाँ पर बेरोजगारी और रोजगार हमारे सामने मिल के आ रहा है। और प्रतिवर्ष प्रतिवर्ष में तो ग्रामीण और शहरी दोनों का ही अनुमान लगाना कि भाई कितना रोजगार है, कितना वहां पर हमारे सामने बेरोजगारी देखने को मिल रही है, रेशियो बताना कि श्रमिक जनसंख्या अनुपात कितना है, श्रम बल भागीदारी यानी कि मैं बात करूं लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट कितना है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट कितना है। तो तीन महीनों के लिए तो देखो ये शहरों के लिए निकालती है, लेकिन एक साल की अगर हम बात करें तो रूरल और अर्बन एरियाज पे ये पी एल एफ एस ये दोनों काम करती हैं। स्थापना इसकी किसके द्वारा की गई है, ध्यान रखना, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा, नेशनल एनएसओ जिसको हम बोलते हैं। क्लियर हुआ? तो उम्मीद करता हूं कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आया होगा। समझ में आया तो मुझे कैसे बता सकते हैं, बेशक वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, और कोई भी डाउट है वो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.